नमस्कार दोस्तों आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है यह मैंने स्टमबर शुरू होने से पहले ही कुछ सैपलिंग लेकर आई थी मैं गेंदे की मतलब विंटर के बहुत सारे प्लांट्स के सैपलिंग लेकर आई थी और उनमें से जो कुछ बच गए हैं और इतनी क्लिएंग करते हैं क्योंकि न्यूब रांश में ही कलियां बनती हैं और फिर फ्लावर रिंग होती है तो मैंने स्टार्टिंग से ही इनको सबको फिंचिंग करना स्टार्ट कर दिया था फुलावर्स आ रहे थी 50 मोphone कि और दुख तो लगता था पर I Peet अब एक स्टार्ध क तोड़ेंगे तो उससे मेरे चार-पांच फ्लावर्स और आ सकते हैं जो प्लांट बुशी होगा उतना ही ज़्यादा खूबसूरत लगेगा तो यह हर प्लांट की एक स्टाटिजी होती है कि इस तरह से ही उसको गहना बनाया जा सकता है पिंचिंग से और ज्यादा से ज्यादा फ्लावर्स लिए जा सकते हैं ये काम मैंने एक महीने तक किया था और फिर एक महीने के बाद मतलब जन्द्वरी से मैंने काम छोड़ दिया था इनकी बिंजिंग करने का और फिर से flowering भी start हो गई थी और समय समय पर इसमें मैंने खाद देना रोका नहीं था मतलब इतनी winter हो रही थी उसके बाद भी इनको fertilize करना बहुत जादा जरूरी है जो इस समय जो result देखने को मिल रहा है ये पुराने जो मेहनत है उसी का ही नतीजा है तो सरदिया तो बहुत पढ़ गई थी धूप नहीं निकल रही थी तो उस समय उन्होंने फ्लावरिंग करना छोड़ दिया था पर अब जैसे ही मौसम अच्छा हुआ है और प्लांट भी हल्दी है कोई भी मतलब किसी तरह की इस पर रोगदोश नहीं लगे हुए है और अब फिर से मुझे इसमें कुछ जो फर्टिलाइजर मैं यूज करती हूँ बहुत इजी है मतलब कोई इतना महेंगा नहीं है और अब कभी कभी तो अपने यह हमेशा ही अपने घर में भी मिल जाता है तो इसके लिए मैंने क्या अभी मुझे करनी पहले तो प्लांट की पूरी सफाई कर दे जो अनेसेसरी जो घास वगरे सब उगाई है इनको हटाना बहुत जरूरी है पानी डाल दिया था और प्लांट जब फ्लावरिंग हो तो प्लांट को मिट्टी सूख ही नहीं होनी चाहिए सबसे बड़ा मतलब यह फूलों के लिए जो फायदे मन चीज होती है फर्टलाइज तो हम करते ही रहते हैं समय समय पर मिट्टी बिलकुल सूख ही नहीं होनी चाहिए एक बार अगर मिट्टी सूख गए प्लांट फ्लावर सूखने लगे तो फिर वो दुबारा से अपने आपको सर्वाइव नहीं कर पाते हैं और फिर वो खराब हो जाता है और धीरे जहां से फ्लावर सूखने स्टार्ट हुए तो पौधे में कीवी जो एनरजी है वो रुक जाती है एक तरह से तो बहुत जादा गीला भी नहीं रखना है पर मिट्टी जो भी स्टार्टिंग में बहुत अच्छी बनाए कि पानी ब प्लांट पर कोई असर नहीं हुआ प्लांट पूरी तरह से हल्दी है सब इनकी सफाई कर ली जाए और उसके बाद जो खाद देंगे इसमें जो विंटर के लिए विंटर के प्लांट के लिए जो सबसे अच्छी खाद होती है वो सरसो की खली होती है सरसो की खली में सारे न नहीं पड़ती हैं तो वही काम मैं भी करने जा रही हूं तो उसको कई तरीके से दे सकते हैं पहला तो तरीका है कि सरसो की खली मैंने अपने साले ब्लांट्स की अच्छे सी गुडाई कर दिया है यहाँ पे मेरे पांच प्लांट रखे हुए हैं इनकी गुडाई करके क्योंकि काई भी जम रही थी रूप नहीं मिली थी जिसकी वज़से मिटी अच्छे से सूख नहीं पा रही थी तो यह कर दिया है काम और यह रही सरसो की खली जब जो तेल निकल जाता है उसके बाद जो खली बच्छती है जानवरो को भी खिलाने में यह काम आती है यह हो तो इसको जो मैं करती हूँ या तो पानी में भीगो के जैसे आधा किलो क्योंकि plants मेरे बहुत सारे हैं तो आधा किलो मैं 5 लीटर पानी में भीगो देती हूं और फिर एक-एक मग मताँ एक-एक लीटर को फिर तीन लीटर पानी में mix कर क्योंकि यह भी सर्दी है तो इसको जादा मताँ पतला घोल देना चाहिए पर उतना भी नहीं काम कर जाता है गर्मियों में तो यह बिलकुल नहीं दे सकते क्योंकि यह गरम होती है तो गर्मी को तो नहीं उसकर सकते पर सड्यों में एक लीटर में 3 लीटर पानी मिलाकर उसी जिसमें हमने भीगोया है सर्सो की खली को तो सारे plants में अपने दे देंगे तो इनको full nutrition मिल जाता है और नहीं तो इनके छोटे छोटे टुकड़े करके आप ऐसे मिट्टी में दो तीन जगा गाड़ भी सकते हैं जैसे ये इतना छोटा टुकड़ा है तो ये धीरे धीरे dissolve होगा और nutrition इसको समय समय पर मिलता रहेगा एक दूसरा तरीका ये भी हो सकता है और अगर ये सरसों की खली जिस किसी के पास नहीं है नहीं मिलती है तो यो अपने किचन में सरसों के दाने होते हैं ये इनको भी आप पीस के पीस करके इनका जो पाउडर है उसको फिर पाउडर बन जो तयार होगा उसको गमले के चारों तरफ गुडाई कर गुडाई करना बहुत जरूरी होता है जिससे की मिट्टी लूज हो जाती है और जो भी हम खा देते हैं वो डायरेक्ट प्लांट में मिलता रहता है जड़ो को मिलता रहता है और उनकी क्रोध बहुत अच्छे से होने स्टार्ट हो जाती है तो जैसे और ये भी फाइदा है और जैसे ये है एक ग्लास पानी में इसको दो दिन के लिए रख दिया है और गर्मियों में तो इसकी स्मेल बहुत जादा गंदी होती है अभी तो कोई दिकत नहीं है अराम हो जाता है जैसे इसका थोड़ा से इस तरह से पानी हो जाएगा और आप पूरे गंबले में अपना इस तरह से दे दीजिए चारू तरफ से कुछ भी नुकसान नहीं होग प्लांट में तो यह ट्रिक जरूर फॉलो करिए आपके भी प्लांट इसी तरह से हल्दी होंगे खूप सारे फ्लावरिंग करेंगे और यह इसमें मेरी गोल्ड ही नहीं विंटर के जितने भी प्लांट से आप उसमें यह काम कर सकते हैं तो कैसा लगा मेरा वीडियो अगर थोड़ा सा भी अच्छा लगा हो तो लाइक करिएगा जो भी मेरे चैनल में न्यू आए हैं प्लीज सब्सक्राइब जरूर करके जाएगा चलिए मिलते हैं फिर किसी नए टॉपिक के साथ तब तक के लिए ओके फ्रेंट्स थैंक्यू एंड बाई बाई